हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bhel के स्टॉक के बारे में। Bhel में दोस्तों अगर आप आज देखेंगे तो तेज़ी लौटती हुई देखने को मिली। अब आप समझिए Bhel में आखिर हो क्या रहा है। लगातार अगर आप देखेंगे तो Bhel का काउंटर गिरता हुआ देखने को मिल रहा था, साथ-साथ बाजार भी गिर रहा था। लेकिन अगर आज आप देखते हैं तो बाजार के साथ-साथ अगर आप Bhel को नाप रहे हैं, स्टॉक ने बढ़िया तेज़ी दिखाई है, फिर से एक पचास रुपये का साइकोलॉजिकल लेवल टच करता हुआ देखने को मिला है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली बात क्या है कि अब अगर आप देखेंगे जो गिरावट आपको आती हुई देखने को मिली मार्केट में कल भी, उसमें भी स्टॉक ने अपने फोर्टी फाइव रुपीज़ के लेवल को ब्रेक नहीं किया। और स्टॉक बार बार कोशिश कर रहा था कि हाँ इस लेवल से बढ़ जाऊँ बढ़ जाऊँ, लेकिन मार्केट सपोर्ट नहीं कर रहा था। एंड अब मुझे देखिए जो लगता हुआ देखने को मिल रहा है Bhel के अंदर कि फिर से एक तेज़ी की शुरुआत होती हुई देखने को मिलने वाली है और तेज़ी की शुरुआत जो होगी वो तेज़ी के साथ होगी। और आप मान के चलिए कि दोस्तों यहाँ पर जो स्टॉक है वो डेफिनेटली बढ़ता हुआ अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है आने वाले दिनों के अंदर। एंड आज अगर आप मार्केट में देखेंगे तो क्लोजली आपने वॉच किया होगा कि जो एनर्जी स्टॉक्स थे वो अलग ही तेज़ी में कामकाज कर रहे थे। तो इसका मतलब क्या है और इसके आगे बात करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस वीडियो में बात करेंगे आखिर में साठ रुपये का लेवल भी क्या आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है और क्या होगा नाइन्थ ऑफ मार्च यानी कल का target. तो चलिए दोस्तों सबसे पहले Bhel की क्लोजिंग प्राइस के ऊपर नजर डालते हैं। दोस्तों देखिए आज Bhel अगर आप देखेंगे तो आपको ऑलमोस्ट 50.10 पे क्लोजिंग देता हुआ के आसपास नजर आया है, 2.77% एंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ है साइकोलॉजिकल लेवल ऑफ 50 आज स्टॉक कह सकते हैं कि इसके आसपास आपको क्लोज देता हुआ नजर आया है। जो एक्चुअल क्लोजिंग प्राइस है वो डिफरेंस हो सकता है, but the most important thing is कि देखिए स्टॉक में यहाँ पर आपको आज तेज़ी आती हुई देखने को मिली। शुरुआत अगर आप देखेंगे तो स्टॉक बढ़िया कर रहा था, बट मार्केट नीचे आया, फिर वापस से स्टॉक देखिए लोअर लेवल्स पर आया, लेकिन जैसे मार्केट ने रिकवर दिखाया स्टॉक अपने डेज हाई की तरफ बंद हुआ है। 50-50 का हाई है आज का और उसके आसपास बंद होता हुआ देखने को मिल रहा है, यानी तेज़ी बनती हुई देखने को मिल रही है। पिछले पाँच दिनों में भी अगर आप देखेंगे तो बाजार बहुत तेज़ी से नीचे आया है, लेकिन स्टॉक अगर आप देखते तो लेस देन वन परसेंट गिरा है। आज की तेज़ी को गिरा दे तो ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास गिरा है। तो समझिए देखिए स्टॉक अपने लेवल्स को रिस्पेक्ट दे रहा है। स्टॉक पचास रुपए के नीचे आ गया, इसमें कोई डाउट नहीं था। एक महीने में दस परसेंट गिरावट दिखा दी, छः महीने में नौ दस परसेंट की गिरावट दिखा दी, लेकिन अब फिर से देखिए जो बढ़ोतरी है वो आपको आती हुई देखने को मिल रही है Bhel के स्टॉक के अंदर। एंड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। आज की वॉल्यूम्स के ऊपर बात करें, आज दोस्तों देखिए Bhel अगर वॉल्यूम की बात करता हूँ तो देखिए ऑलमोस्ट दो करोड़ छियासठ लाख के आसपास की वॉल्यूम ट्रेड होती हुई देखने को मिल रही है। बढ़िया वॉल्यूम है और मुझे लगता है कि देखिए बड़ी तेज़ी होती तो और भी बढ़ जाती, बट हाँ आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि वॉल्यूम भी बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। और अब मुझे लगता है कि देखिए बाजार जो है वो डेफिनेटली थोड़ा सा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, कोशिश कर रहा है। लास्ट में भी अगर आप देखते तो हाँ एक चीज़ है कि सेलिंग ऑर्डर्स लगते हुए देखने को मिल रहे हैं फिफ्टी पॉइंट वन जीरो पे one six nine seven selling order से। वॉल्यूम के बारे में बात तो करी, लेकिन डिलीवरी के बारे में बात करें तो देखिए जो डिलीवरी पोजीशन है वो ऑलमोस्ट सिक्सटीन परसेंट मार्क हुई है दो बजे के आसपास। डेटा थोड़ा सा देखिए लेट आज अपडेट होता हुआ देखने को मिल रहा है एनएसई की साइट के ऊपर। सो हो सकता है कि देखिए ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास डिलीवरी आती हुई आपको देखने को मिले। एंड सबसे बढ़िया बात क्या कि देखिए वॉल्यूम में भी अब आपको बढ़ोतरी आती हुई देखने को मिल रही है।
अब मैंने शुरुआत में देखिए जो थंबनेल में था कि एक बढ़िया खबर निकल के आई है शेयर होल्डर्स के लिए, और जो बढ़िया खबर है वो है चार्ट टेक्निकल्स में। अब क्या है दोस्तों, एक एम ए सी डी इंडिकेटर होता है। एम ए सी डी से पता चलता है कि दोस्तों ये स्टॉक बाय सिग्नल दे रहा है या फिर सेल सिग्नल दे रहा है। और इसमें दोस्तों जो BHEL का स्टॉक है वो दे रहा है सिग्नल ऑफ बाइंग। बाइंग करने के बारे में देखिए यहाँ पर साफ-साफ दिख रहा है एम ए सी डी इंडिकेटर पे। और दोस्तों जो खबर निकल के आई है वो है फ्रॉम इकोनॉमिक टाइम्स। तो जो खबर है उसके according Tata Power, BHEL, IGL among hundred stocks sending buy signals on MACD indicator. और इसका मतलब देखिए साफ साफ यही है कि जो गिरावट थी वो डेफिनेटली होती हुई देखने को मिल रही है। और इसमें दोस्तों जो मेजर कंपनीज है वो आप समझिए कौन सी कंपनीज है। अगर आप देखेंगे इसमें टाटा पावर, BHEL, ये सब पावर कंपनीज है जो पावर इक्विपमेंट काम करती हुई देखने को मिलती है। और इनके अंदर दोस्तों यहाँ पर साफ-साफ आ रहा है कि एक जो डाइवर्जेंस है उसमें साफ-साफ बुलिश अंडरटोन फॉर्म होता हुआ देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर बड़ी तेज़ी आपको आने वाले दिनों के अंदर होती हुई देखने को मिलती है। एंड यहाँ से बिल्कुल बाइंग करने के बारे में देखिए सजेशन मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। काफ़ी स्टॉक्स की लिस्ट है जिसमें अगर आप देखेंगे जो City Networks, Granules, R C F, N D T V, E I D Parry, but the most important thing is कि देखिए बाइंग के बारे में अब यहाँ पर साफ-साफ सजेशन आता हुआ देखने को मिल रहा है। अब फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि BHEL में करंट लेवल्स पर आखिर करना क्या है। अब समझिए देखिए BHEL में हो क्या रहा है। लास्ट तीन क्वार्टर्स की मैं बात करता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा किसी भी कंपनी के फंडामेंटल्स के लिए। सबसे बढ़िया बात क्या हुई, क्यू थ्री के अंदर कंपनी प्रॉफिटेबल हो गई। जो कंपनी लगातार लॉस रिपोर्ट कर रही थी वो अब आपको प्रॉफिट रिपोर्ट करती हुई नजर आई। कब? जब पूरा कोविड का सिचुएशन ऑलमोस्ट क्लियर था। इसका मतलब क्या है कि देखिए कंपनी काम बढ़िया करने की पूरी कोशिश कर रही है, बहुत बढ़िया करने की कोशिश कर रही है, बट लगातार अगर आप देखेंगे तो कोविड का सिनेरियो इस प्रकार से बन रहा था कि कुछ दिक्कतें आ रही थी। अब क्या हो रहा है, अब लगातार अगर आप देखेंगे कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, प्रॉफिट आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है, 112% प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिला, प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता हुआ देखने को मिला, ऑपरेटिंग इनकम बढ़ती हुई देखने को मिली। और ये हर क्वार्टर में हो रहा है, ऐसा नहीं कि देखिए इस क्वार्टर में हुआ है, हर क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो कंपनी बढ़िया करती हुई देखने को मिल रही है। जून क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो कंपनी के 2.9 ट्रिलियन करोड़ के आसपास का देखिए रेवेन्यू था, जो बढ़ के करीबन 5.11 ट्रिलियन करोड़ के आसपास हो गया। और इस बार अगर आप देखेंगे तो करीबन 5.14। हाँ, इस क्वार्टर में थोड़ी सी ज़्यादा आपको ये रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिला, but the most important thing is कि कंपनी बढ़िया कर रही है, इसका ये साफ-साफ सबूत है। एंड यही देखिए चीज़ें बताता है कि BHEL के अंदर अब आपको तेज़ी होती हुई क्यों देखने को मिलेगी। आप समझिए देखिए BHEL कोई आम कंपनी नहीं है। हाँ, इन लेवल्स पर ऐसे अगर आपको मिल रही है तो डेफिनेटली लोग समझते हैं कि बहुत छोटी सी कंपनी है। BHEL इंडिया की one of the largest company में से एक है जो हैवी इलेक्ट्रिकल्स का काम करती हुई देखने को मिलती है।
अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक एक समय पे काफ़ी बढ़िया काम करता हुआ देखने को मिलता था, बट वो गवर्नेंस सही नहीं है और एक कह सकते हैं पीएसयू स्टॉक है तो वहाँ पे लोगों का विश्वास निकल गया। इसलिए अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक जब एक टाइम पे आपको more than two fifty three hundred rupees के आसपास काम करता था, वहाँ से तेज़ी से नीचे आया। लेकिन अब मुझे लगता है कि देखिए जो गवर्नेंस चेंज होती हुई देखने को मिली है, और सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए अब बहुत सारी जगह प्राइवेटाइजेशन का डर है। प्राइवेटाइजेशन के साथ साथ क्या है BHEL में डिसइन्वेस्टमेंट का भी देखिए जो चीज़ है वो होता हुआ देखने को मिलना चाहिए। हाँ, सरकार का मुहिम था, बट अभी इसके ऊपर कोई खबर निकल के नहीं आ रही है। बीच में काफ़ी बार देखिए सुर्खियों में आता हुआ देखने को मिलता है जस्ट बिकॉज ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट. और अगर ये आने वाले दिनों में दोस्तों होता हुआ देखने को मिलता है और दोस्तों कंपनी बढ़िया करती हुई देखने को मिलती है, तो आई थिंक देखिए जो प्राइस है वो डेफिनेटली अपना आप रिफ्लेक्ट होती हुई नजर आएगी। पेशेंस रखना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। स्टॉक के अंदर आपको आपको थोड़ा सा अपना अपना धैर्य रखना पड़ेगा, बिकॉज देखिए जो चीज़ें हैं वो धीरे धीरे करके सुधरती हुई देखने को मिल रही है। और स्टॉक मार्केट याद रखिएगा पेशेंस लेने वाला गेम ज़रूर खेलता है बहुत सारे स्टॉक्स के साथ। हो सकता है BHEL उनमें से एक हो। बस आपको करना कुछ नहीं है, देखिए अगर सही लेवल्स मिलते हैं तो अक्यूमुलेशन के बारे में सोचना है और होल्ड करके रखना है, बिकॉज मुझे लगता है कि देखिए यहाँ से जो क्यू फोर रहने वाला है वो बेहद ज़रूरी रहेगा। क्यू फोर में देखिए पता चलेगा कि कंपनी की सिचुएशन क्या है, कि प्रॉफिट सिर्फ एक क्वार्टर में आपको आता हुआ देखने को मिलता है या फिर प्रॉफिट हर क्वार्टर में आता हुआ देखने को मिल रहा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हर क्वार्टर में प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिल रहा है तो देखिए स्लो एंड स्टडी होगी, लेकिन ग्रोथ हंड्रेड परसेंट होगी। तो ये बात आप समझ के चलिए। अब करना क्या है कल के लिए, मुझे लगता है कि देखिए जो बाजार का अंडरटोन है वो थोड़ा सा वापस से तेज़ी के साइड पे आता हुआ देखने को मिल रहा है। देखना होगा आज किस प्रकार से अमेरिका बाजार करते हैं, अदरवाइज बाय कर लीजिए करंट लेवल के आसपास। कल के जो target रहने वाले हैं वो रहने वाले बावन रुपये से लगाकर तिरपन रुपये के। ये दो टारगेट्स होंगे मेरे कल के लिए। एक स्टॉप लॉस आपको लगा चलना है कल के लिए जो होगा फोर्टी नाइन रुपीज़ का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल से आप नहीं जुड़े हो तो यार सब्सक्राइब कर देना। और एक और बात जैसे मैंने कहा कि देखिए BHEL के अंदर यहाँ पर जिस प्रकार से चेंजेस होते हुए देखने को मिल रहे हैं वो भी शार्प, कंपनी के काफ़ी कुछ मैनेजमेंट में भी चेंज आया है। और सबसे बढ़िया बात क्या है कि देखिए सरकार फोकस कर रही है अब गवर्नमेंट कंपनीज पे, तो ये ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.